सतना जिले के उचेहरा से लगभग पच्चीस किलोमीटर दूर पर पर्वत के आखिरी छोर पर स्थित गोविंद सरकार का मंदिर आस्था और प्राकृतिक सौंदर्य का अद्भुत संगम है। मंदिर की स्थापना अपने जमाने के महान सिद्ध संत स्वामी नीलकंठ महाराज ने की थी। इस मंदिर में आज भी लोगों की अपार श्रद्धा देखने को मिल रही है। यह एक ऐसा सिद्ध धाम है जहां व्यक्ति का मन आस्था में रम जाता है। यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्यता आंखों से मन में समा जाती है। सतना जिले की सीमा के मध्य स्थित गोविंद सरकार के मंदिर का प्राकृतिक सौंदर्य बारिश होने के बाद और भी मनोरम हो जाता है। सुदूर पर्वत श्रृंखलाओं के बीच कलकल बहते झरने, अनेकों सौंदर्य से परिपूर्ण मंदिर सनातन काल से संतों की तपोभूमि रहा। यह स्थल प्रदेश भर के पर्यटकों और तीर्थ यात्रियों के लिए हमेशा से ही पसंदीदा रहा है। यहाँ कई पहाड़ियों का मेल होता है। मंदिर के आसपास पर्वत के ऊपर समतल मैदान है, जहां से कई झरने नजर आते हैं और यह प्राकृतिक सौंदर्य पर्यटकों को आनंदित कर देता है। यहाँ की ऊंची पहाड़ियों और शांत वातावरण सैलानियों को इस कदर मंत्र मुग्ध करता है कि वे दोबारा आए बिना रह ही नहीं सकते। ऐसी मान्यता है कि यहाँ संतों और मंदिर के दर्शन मात्र से ही असाध्य रोगों से मुक्ति मिलती है। यहाँ पर कई सालों तक सिद्ध संत स्वामी नीलकंठ महाराज ने तपस्या की थी और उनकी यह कहानियां आज भी यहाँ के लोग सुनाते हैं। बड़े बुजुर्ग बताते हैं कि इस स्थान पर कभी शेर की गुफा भी थी, जिसमें शेर रहता था। उसी गुफा में कई सालों तक स्वामी नीलकंठ महाराज ने तपस्या की थी। यह गुफा आज भी आम लोगों के लिए खुली रहती है।